नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। ज्योग्राफी में बात करें प्रोजेक्शन की, कार्टोग्राफी यानी कि मानचित्र कला की बात चल रही है। तो मानचित्र कला में प्रक्षेप जो है में प्रोजेक्शन उसको देख रहे हैं। बहुत सारे प्रक्षेप हमने देखे। अब वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जहाँ से सवाल बनता ही बनता है, मर्केटर का जो आपने देखा होगा मर्केटर प्रक्षेप जो है वो, इसकी बात करते हैं। तो मर्केटर प्रक्षेप अथवा बेलनाकार यथाकृतिक प्रक्षेप भी इसको कहा जाता है। शब्द दोनों में से कोई सा भी आ सकता है, या मर्केटर आ जाए या बेलनाकार यथाकृतिक प्रक्षेप आ जाए, Mercator's या फिर cylindrical orthomorphic projection. इस प्रक्षेप को सर्वप्रथम जो है फिफ्टीन यानी कि फिफ्टीन फिफ्टी नाइन, पंद्रह सौ उनसठ में पूछा जा सकता है कब, ठीक है ना, पंद्रह सौ उनसठ में जो है गिरार्डस मर्केटर, नाम क्या था, गिरार्डस मर्केटर नाम का एक डच मानचित्रकार था ने इसको बनाया था, जिसकी वजह से ये मर्केटर प्रक्षेप का नाम क्या हो गया, मर्केटर प्रक्षेप हो गया। ये एक यथाकृतिक प्रक्षेप है जिसका नौ संचालन चार्टों की रचना में सर्वाधिक प्रयोग होता है। याद रखना, नेविगेशन चार्ट बनाते हैं नौ संचालन के लिए, नाविकों के लिए जो चार्ट बनता है ना, उसमें इसका प्रयोग होता है। तो ये सवाल इसी नज़रिए से महत्वपूर्ण बनता है। मर्केटर प्रक्षेप में विभिन्न अक्षांश वृत्तों की भूमध्य रेखा से दूरियों को सारणी वन की सहायता से ज्ञात करते हैं। सारणी वन अभी बता देंगे, आगे आ जाएगी उसमें। तथा प्रक्षेप प्रक्षेप जो है, प्रक्षेप में देशांत रेखाएं बनाने की विधि अन्य बेलनाकार प्रक्षेपों में प्रयुक्त विधि के समान होती है। एक उदाहरण दे रखा है, उदाहरण में देखें, एक अनुपात आर एफ है, एक अनुपात तीन सौ आगे छः जीरो है। मापने पर इस मापने पर संसार का मानचित्र बनाने के लिए बेलनाकार यथाकृतिक अथवा मर्केटर प्रक्षेप की रचना कीजिए। इंटरवल आपने दिया है बीस डिग्री। तो रचना विधि क्या कहती है, मेथड। सबसे पहले आर निकालेंगे आप, यहाँ से आर निकालेंगे टू पॉइंट वन आएगा, वो टू पॉइंट वन सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। उसके बाद भूमध्य रेखा की लंबाई आपको निकालनी, टू पाई आर निकालेंगे तो यह मान जब आप आर उसमें रख देंगे मान तो तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। उसके बाद दिए गए अंतराल पर दो संलग्न देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी जब निकालेंगे आप जीरो पॉइंट सेवन थ्री सेंटीमीटर आएगा। फिर ये एक रचना विधि, इसको आप देखते जाइएगा, ठीक है ना। फिर अलग अलग पे बीस डिग्री पे अलग निकालेंगे, चालीस पे आप अलग निकालेंगे, साठ पे अलग निकालेंगे। इस तरीके से प्रत्येक अक्षांश पर जो है मान निकालते जाएंगे अलग अलग भूमध्य रेखा से दूरी को, ठीक है। तो इस प्रकार का एक ये चार्ट बनेगा। ये हो गया इक्वेटर, भूमध्य रेखा से दूरी दूरी जैसे जैसे जाएंगे तो दो देशांतरों के बीच की दूरी जो है वो बढ़ती जाएगी, है ना, जैसे जैसे भूमध्य रेखा से दूरों की तरफ जैसे जैसे आप जाएंगे, ठीक है। तो ये हाँ रचना विधि। अब देखते हैं पहचान की बात। हमारे लिए पहचान की बात ही जो है महत्वपूर्ण है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। पहचान की बात करें, पहचान कैसे करेंगे। अक्षांश वृत्त सरल परस्पर बराबर एवं समांतर रेखाओं की तरह होते हैं। देशांतर रेखाएं भी सरल परस्पर बराबर एवं समांतर होती हैं। अक्षांश वृत्त तथा देशांतर रेखाएं एक दूसरे को समकोण पर काटती है। कहाँ काटती है? समकोण पर काटती है।
देशांतर रेखाएं समान दूरी के अंतर पर बनी होती हैं, परंतु अक्षांश वृत्तों के बीच की दूरी भूमध्य रेखा से दूरों की ओर निरंतर बढ़ती जाती है, जैसा कि मैंने कहा निरंतर बढ़ती जाती है। गुणधर्म की बात करें, गुणधर्म कौन सा धर्म? गुणधर्म। भूमध्य रेखा पर मापनी शुद्ध होती है। अन्य अक्षांश वृत्तों को अन्य अक्षांश वृत्तों वृत्तों पर जो है मापनी बढ़ी हुई होती है, क्योंकि वे प्रक्षेप में भूमध्य रेखा के समान लंबाई वाले बनाए जाते हैं। जिस अनुपात में भूमध्य रेखा से दूरों की ओर और को अक्षांश वृत्तों के सहारे पूर्व पश्चिम दिशा में मापनी में वृद्धि होती है, ठीक उसी अनुपात में दूरों को दूरों की ओर को देशांतर रेखाओं के सहारे उत्तर दक्षिण दिशा में मापनी बढ़ती है। इस गुण के फलस्वरूप मर्केटर प्रक्षेप में उन समस्त बिंदुओं पर जहां अक्षांश वृत्त तथा देशांतर रेखाएं एक दूसरे को काटती है, प्रत्येक दिशा में मापनी एक समान होती है। अतः ये एक यथा आकृतिक प्रक्षेप है, यथा आकृतिक प्रक्षेप है मर्केटर प्रक्षेप है ना, मर्केटर प्रक्षेप ये इस इस प्रकार का नाविक संचालन के लिए बनता है। इसे कहते हैं वृत्त, वृत्त एक तथा एक दिश नौ पथ, एक दिशा की ओर है ना। चूँकि प्रक्षेप में अक्षांश वृत्त तथा देशांतर रेखाएं एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं, अतः मर्केटर प्रक्षेप पर खींची गई प्रत्येक सरल रेखा समस्त अक्षांश वृत्तों को एक नियत कोण यानी कंस्टेंट एंगल पर काटती है। इसी प्रकार किसी सरल रेखा का देशांतर रेखाओं के साथ बनने वाला कोण भी नियत होता है। मर्केटर प्रक्षेप पर दो स्थानों को मिलाने वाली ऐसी सरल रेखा को एक दिश नौ पथ कहते हैं, जैसे कि ऊपर बताया हमने देखा। चूँकि मर्केटर प्रक्षेप में देशांतर रेखाओं की दिशा भौगोलिक उत्तर दक्षिण होती है, अतः उन्हें काटने वाली प्रत्येक सरल रेखा या एक दिश नौपथ एक नियत दिक्मान वाली होती है, वाली रेखा होती है। अन्य बेलनाकार प्रक्षेपों में देशांतर रेखाओं तथा अक्षांश वृत्तों की आकृति बहुत कुछ मर्केटर प्रक्षेप की तरह ही होती है, परंतु उनमें शुद्ध दिशा प्रदर्शित करने का गुण नहीं होता। आकृति का मतलब दिशा जो है एकदम से इसकी जो है सही रहती है, शुद्ध दिशा। शुद्ध दिशा के इस गुण के कारण ही जो है नौसंचालन में इस प्रक्षेप का प्रयोग बहुत होता है। यद्यपि एक यथाकृतिक एवं शुद्ध दिशा प्रक्षेप है, परंतु इसमें भूमध्य रेखा से दूर की ओर को क्षेत्रफल में काफ़ी वृद्धि होने लगती है। उदाहरणार्थ देखा जाए तो ग्रीनलैंड का क्षेत्रफल तथा दक्षिण अमेरिका के क्षेत्रफल का लगभग एक बटा दस भाग है, परंतु इस प्रक्षेप पर दक्षिणी अमेरिका की तुलना में ग्रीनलैंड का आकार बहुत बड़ा दिखलाई पड़ता है। ठीक है, तो इस प्रक्षेप पर दूरों को प्रदर्शित करना संभव नहीं है। अब बात करें उपयोग, ग्लोब पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को उन बिंदुओं से होकर जाने वाले वृहत वृत्त के यानी ग्रेट सर्कल के सहारे मापकर ज्ञात किया जा सकता है। इसके उपयोग की बात है ना। मर्केटर प्रक्षेप पर वृत्त वृत्तों की आकृति वक्राकार होती है, वक्राकार होती है। वे वक्र उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर तथा दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण की ओर झुके होते हैं। अतः स्पष्ट है कि प्रक्षेप पर अंकित यदि कोई वृत्त वृत्त किसी देशांतर रेखा अथवा भूमध्य रेखा का भाग अतः स्पष्ट है कि जो प्रत्येक प्रक्षेप पर अंकित यदि कोई वृत्त वृत्त किसी देशांतर रेखा अथवा भूमध्य रेखा का भाग नहीं है तो उसके सारे सारे नौ संचालन के करने के लिए किसी नाविक को प्रतिक्षण अपने पोत की दिशा में परिवर्तन करना होगा, जो अत्यंत कठिन कार्य है। इस कठिनाई को दूर करने के लिए मर्केटर प्रक्षेप पर अंकित किसी वृत्त वृत्त की आवश्यक संख्या में जीवाएं खींच दी जाती हैं। सरल रेखाओं के रूप में होने वाले जो है होने के कारण मर्केटर प्रक्षेप पर वृत्त वृत्त की प्रत्येक जीवा यानी कोजिया जो होती है, जीवा जो एक नियत दिक्मान वाली रेखा या फिर एक दिश नौपथ पर बन जाती है। इन अतः इन जीवाओं के सारे नौ संचालन करने में नाविकों को केवल उन्हीं बिंदुओं पर अपने पोत की दिशा में परिवर्तन करने की आवश्यकता होती है जहां दो जीवाएं एक दूसरे से मिलती हैं। उदाहरण बात करें तो चित्र बारह जो कि बारह है आगे में डरबन और मेलबर्न से होकर जाने वाले वृत्त वृत्त की डी ए ए बी जो दिशाएं हैं ऊपर देखा बारह नंबर में, ठीक है, ये नौ संचालन के लिए, ठीक है। यद्यपि नौ संचालन में जीवों के अनुसरण के से जो है वृत्त वृत्त की तुलना में थोड़ी अधिक दूरी तय करनी पड़ती है, तथापि निरंतर दिशा बदलते रहने की समस्या दूर हो जाने से नौ संचालन कार्य निश्चित रूप से सरल हो जाता है। नौ संचालन के अतिरिक्त पवनों की दिशा अथवा महासागरीय धाराओं को प्रदर्शित करने के लिए भी ये प्रक्षेप परम उपयोगी है। संक्षेप में शुद्ध आकृति एवं शुद्ध दिशा प्रदर्शित करने के उद्देश्य से बनाए जाने वाले लगभग समस्त मानचित्रों के लिए मर्केटर प्रक्षेप का प्रयोग किया जाता है। याद रखना, शुद्ध आकृति और शुद्ध दिशा के जो उद्देश्य से जो भी मानचित्र बनाए जाएंगे उसमें मर्केटर का प्रयोग, प्रयोग होगा, है ना, मर्केटर प्रक्षेप का। उच्च अक्षांशों में क्षेत्रफल बहुत अधिक बढ़ जाने के कारण भूमध्य क्षेत्रों को छोड़कर शेष स्थलीय भागों के वितरण मानचित्रों के लिए प्रक्षेप अनुपयुक्त है। यद्यपि इस प्रक्षेप पर संसार के राजनीतिक मानचित्र बनाए जाते हैं, परंतु उन मानचित्रों के बनाने का मूल उद्देश्य यूरोप महाद्वीप के छोटे-छोटे देशों को बड़ा करके दिखलाना है। तो ये बात थी मर्केटर जो मोस्ट पॉपुलर है उसकी बात थी। आगे बढ़ाएं वीडियो को। नमस्कार।